नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं एकदम स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और झकास होंगे। तो भाई साहब simple interest के दो पार्ट अपन ने कंप्लीट कर लिए थे, तीसरा पार्ट लेके आपके सामने हाजिर हैं। जबरदस्त सा वीडियो होने वाला है, आपको क्या करना है लास्ट तक जरूर देखना है और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। लेकिन जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहा है कृपया करके इसके पहले दो वीडियो जरूर देखें, तभी आपको चीजें समझ में आने वाली हैं। चलिए साहब शुरुआत करते हैं बिना किसी तरह के टाइप नंबर सिक्स से। बिल्कुल सजा के रखा हुआ है भैया आपके लिए, ठीक है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है आपको। देखो क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, टू डबल सिक्स फाइव रुपये की राशि को दो भागों में इस प्रकार बांटा गया कि पहले भाग पर थ्री परसेंट की रेट से एट ईयर्स का एस आई, दूसरे भाग पर फाइव परसेंट की रेट से तीन वर्ष में एस आई के बराबर है। दूसरे भाग की आपसे राशि पूछ रहा है। भैया साहब क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करते हैं, आ जाओ साहब। देखो क्वेश्चन को कैसे ट्राई करेंगे, ये आपके पास एक प्रिंसिपल है, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है। पहले पार्ट में क्या बोल रहा है आपसे, आपसे बोल रहा है कि थ्री परसेंट की रेट से, थ्री परसेंट की रेट से और एट ईयर्स का जो एस आई है, ये फर्स्ट पार्ट की बात हो गई, ये इक्वल है भाई साहब किसके, ये आपसे बोल रहा है भैया ये इक्वल है भाई साहब फाइव परसेंट की रेट से, फाइव परसेंट की रेट से और तीन साल के एसआई के इक्वल है। बोले सर एकदम बढ़िया इक्वल है, तो भैया दोनों को मैंने बराबर कर दिया। अब काटो पीटो फटाफट से, देखो परसेंट से परसेंट गया, तीन से तीन गया, यानी हम बोल सकते हैं फर्स्ट पार्ट का जो एसआई है, ये फर्स्ट पार्ट का जो एसआई है ये सेकंड पार्ट के एसआई के क्या हो गया भाई साहब इक्वल हो गया। यानी हम बोल सकते हैं फर्स्ट पार्ट का एसआई कितना हो गया सर फाइव और सेकंड पार्ट का कितना हो गया भाई साहब आप बोलोगे सर एट हो गया। मैंने कहा एकदम बढ़िया। टोटल कितना हो गया भाई साहब थर्टीन हो गया। क्या बोले सर एकदम टोटल थर्टीन हो गया। और आपको बोल रखा है इसकी वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी है टू सिक्स सिक्स फाइव। मैंने कहा बहुत बढ़िया साहब। चलो साहब इधर कितना आ गया, थर्टीन से डिवाइड करो भैया, थर्टीन से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा टू जीरो फाइव। आपके पास वन यूनिट की वैल्यू आ गई। आपको पता है कि भैया ये वाला फर्स्ट पार्ट है, ये वाला सेकंड पार्ट है। अब आपसे पूछ रहा है कि भैया दूसरे पार्ट की राशि कितनी है, तो भाई सेकंड पार्ट की राशि कितनी है, आप बोलोगे सर सेकंड पार्ट कितना है एट यूनिट है, तो भाई साहब सेकंड पार्ट की राशि कितनी आ जाएगी टू जीरो फाइव इंटू क्या कर देंगे भैया एट कर देंगे, कितना आ जाएगा आप देखो साहब ध्यान से, इधर जीरो, इधर कितना फोर, इधर कितना आ जाएगा one six four zero is the correct answer. कहाँ नजर आ रहा है सर, ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है। और यही हमारे इस क्वेश्चन का एकदम बढ़िया सा सुंदर सा टिकाऊ सा आंसर है। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया, बहुत आसान है, कहीं कुछ एक्स वाई मानने की जरूरत नहीं है, इस पैटर्न को फॉलो करो और आपके आंसर आ जाएंगे। चलिए आगे बढ़े साहब, चलो साहब और क्वेश्चन करते हैं। एक पिता ने पचास हजार रुपए की राशि को फाइव परसेंट की रेट से अपने बेटों के नाम इस प्रकार किया कि 18 वर्ष की आयु होने पर दोनों को समान राशि प्राप्त हो। यदि उनकी वर्तमान आयु क्रमशः 12 और 14 ईयर्स है तो वर्तमान में छोटे बेटे के नाम कितनी राशि है। बढ़िया क्वेश्चन है। देखो इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या था, आपको ऐसा इक्वल गिवन था, लेकिन यहां पर क्या है भैया दोनों को समान राशि प्राप्त हो। देखो समान राशि मिल रही है, मैंने कुछ बैंक में जमा कराए, मैंने दस हजार रुपये बैंक में जमा कराए, आने वाले पांच साल बाद मुझे उसके बीस हजार रुपये मिले, तो भाई साहब उसका मतलब क्या है कि दस हजार तो मुझे मिले ही मिले, साथ में उसमें इंटरेस्ट भी ऐड हो गया क्या? बोले सर बिल्कुल हो गया। यानी जो मेरे हाथ में आई वो क्या है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, बोले तो आपका अमाउंट यानी मिश्रधन आपके हाथ में आया, यानी ये किसकी बात कर रहा है? आप बोलो सर ये बात कर रहा है किसकी, अमाउंट की बात कर रहा है। बात क्लियर है क्या? बोले एकदम क्लियर। अब अमाउंट क्या होता है मैंने आपको बताया था, प्रिंसिपल होता है भाई साहब हंड्रेड परसेंट, उसमें अपन जो भी ऐसा ही आ रहा है उसको ऐड कर दो, आपके पास क्या आ जाएगा, अमाउंट आ जाएगा। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर। चलिए साहब इस क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं और इसको अंत भी करते हैं फटाफट से। अब आपसे क्या कह रहा है, फाइव परसेंट की रेट से, अब देखो आपसे अट्ठारह साल पूरे होने तक की बात है, रेट दोनों की सेम है और अट्ठारह साल तक की बात है। अब छोटा बेटा कितने का है, बारह साल का, बड़ा बेटा कितने का भाई साहब, फोर्टीन ईयर्स का है। अगर मैं छोटे बेटे की बात करूं, सी फॉर छोटा बेटा हो गया, ठीक है, तो देखो इसको अमाउंट कितना मिलेगा, बोले सर हंड्रेड परसेंट तो ये मिल रहा है, ये तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रिंसिपल हो गया। बोले सर एकदम बढ़िया, प्लस आपको क्या मिल रहा है भाई साहब, बारह साल का है ना, कितने साल तक, बोले सर अट्ठारह साल तक होना है, यानी कितना टाइम बाकी इसके बाद छह साल बाकी है। रेट कितनी है, पाँच परसेंट है, हर साल पाँच परसेंट, दूसरी साल पाँच परसेंट, छह साल में कितना मिल जाएगा, आप बोलोगे सर ये मिल जाएगा आपको थर्टी परसेंट। बात क्लियर है क्या नहीं, तीस रुपये आपको यहाँ से ब्याज मिल गया। ये क्या हो गया, इसका अमाउंट हो गया, किसका, छोटे बेटे का। अब बड़े वाले बेटे की भाई साहब की बात कर लेते हैं, बड़े भैया जी की बात कर लेते हैं। बी फॉर बड़ा हो गया भैया, ठीक है, सी फॉर छोटा, बी फॉर बड़ा हो गया। अब क्वेश्चन ने क्या कहा, हंड्रेड तो इसको भी मिल रहे हैं, लेकिन आप ध्यान से सुनो, इसकी एज कितनी है, चौदह साल की है, ठीक है, और पाँच साल तक पाँच परसेंट की रेट से, अब कितने साल का गैप है, बोले सर अट्ठारह साल होने में इसको चार साल का गैप है, यानी चार साल का पाँच परसेंट की रेट से कितना हो जाएगा, सब बीस रुपये हो जाएंगे। मैंने कहा बहुत बढ़िया बात है, इधर ट्वेंटी कर दिया, परसेंट भी लगा सकते हो दोनों तरफ और कट जाएंगे सब। इधर कितना हो गया भैया, सी बोले तो, बोले सर सी की वैल्यू कितनी आ गई सर, वन थर्टी आ गई। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। इधर से यहाँ पे इसको हटा देते हैं एक बार, ये लो साहब, इसको एक बार यहाँ से मैंने रिमूव कर दिया, ठीक है, बहुत अच्छी बात करी मैंने। चलो इधर आ जाओ फटाफट से। अब अपन क्या करने वाले हैं, देखो साहब ध्यान से, हम ये करने वाले हैं भाई साहब, इधर कितना हो गया वन थर्टी सी, ठीक है, ये सी क्या है, छोटा बेटा हो, इधर कितना हो गया वन ट्वेंटी बी। बोले सर एकदम बढ़िया। देखो साहब अब जो कट रहा है उसको काट पीट लो फटाफट से। बोले सर क्या कट रहा है, बोले सर जीरो से जीरो कट रहा है। सी की वैल्यू कितनी होगी ट्वेल्व और बी की वैल्यू कितनी होगी थर्टीन, यानी बड़े बेटे का हिस्सा कितना गया थर्टीन और छोटे बेटे का कितना गया सर बारह आ गया। अच्छा ओवरऑल की बात करें कितना हो गया सर ट्वेंटी फाइव हो गया और ट्वेंटी फाइव की वैल्यू कितनी है फिफ्टी थाउजेंड है। बोले सर एकदम बढ़िया। अब काटो पीटो फटाफट से, फिफ्टीन से ट्वेंटी फाइव से कितनी टाइम्स, बोले सर टू थाउजेंड टाइम्स गया। वन यूनिट की वैल्यू हमारे पास ये आ गई। उसने क्या बोला, छोटे बेटे के, वर्तमान में छोटे बेटे के नाम कितनी भाई साहब ट्वेल्व यूनिट्स है, तो ट्वेल्व इंटू क्या कर दो भाई साहब टू हंड्रेड कर दो, टू थाउजेंड कर दो, कितना आंसर आ जाएगा twenty four thousand is the correct answer. और ऑप्शन नंबर कौन सा है भैया, option number C is the correct है। क्लियर कहानी, कितना आसान क्वेश्चन था। इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या था भाई साहब, आपसे ऐसा इक्वल था, इस वाले क्वेश्चन में क्या है भैया आपके इक्वल अमाउंट मिल रहा है। तो हमने एक ही टाइप में दोनों क्वेश्चन कर लिए। अभी और भी क्वेश्चन है, चलो साहब आगे बढ़ते हैं, मतलब कहीं आपको कहीं और जाने की जरूरत है ही नहीं। आगे बढ़ते हैं साहब, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, राधा नाम की एक महिला है जिसके पास जितने भी रुपए हैं वह उसे वह तीन भागों में बांटकर बैंक में जमा कराती है। उन बैंकों में दर क्रमशः four ratio six ratio three के रेशो में है। यदि नाइन मंथ्स बाद तीनों बैंकों से इक्वल उसको ब्याज मिल रहा है तो उसने किस अनुपात में राशि को बैंक में जमा कराया था? और देखो इस क्वेश्चन को आपको क्या करना है, खुद से ट्राई करने की कोशिश करनी है। रीजन क्या है, मैंने आपको दो क्वेश्चन करा दी। अब आप खुद से ट्राई करोगे ना तो आपका क्या होगा, कॉन्फिडेंस एकदम बिल्डअप होता जाएगा। और वीडियो को पॉज कर दो यहीं पर। मैं जब बोला करूँ ना कि भाई खुद से ट्राई करना है तो उसी टाइम वीडियो को क्या कर दिया करो, पॉज कर दिया करो। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। राधा जी हैं। अब देखो आपको बोल रखा है कि एक बैंक में उन बैंक की रेट कितनी है, फोर सिक्स और कितनी है भाई साहब, थ्री है, ठीक है। और टाइम सबका क्या है, इक्वल है। देखो जब टाइम इक्वल होगा ना तो नाइन से नाइन सब में कैंसिल आउट हो जाएगा, हमें उसको रखने की जरूरत ही नहीं है। अब देखो हमने मान लिया भाई साहब इसका जो रेट है ना, इसकी जो रेट है सब में क्या है भाई साहब, रेट फोर सिक्स और थ्री के रेशो में। अब ध्यान से देखना भैया इधर, अब मैंने मान लिया इसको ए, इसको मान लिया बी और इसको मान लिया सी, ठीक है। और इन सब की वैल्यू क्या है भैया, इक्वल है। ये सारे के सारे ऐसा ही है और इन सब की वैल्यू क्या है भैया, इक्वल है। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर। देखो चार साल इस रेट से, ये ऐसा ये ऐसा ये ऐसा, ये सब क्या है, इक्वल है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब क्वेश्चन ने क्या बोला है उसके अकॉर्डिंग हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आपसे पूछा क्या उस पर फोकस करो। कैमरामैन जल्दी फोकस करो। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। किस अनुपात में राशि जमा कराई, हमें A ratio B ratio C याद निकालना है। याद करो भूले बिसरे जमाने, जब मैंने आपको बताया था किसके बारे में कि भाई जब रेशो पढ़ाया था, ये वाली वैल्यू पूछे तो भैया इसको छुपा लो बाकी दो को मल्टीप्लाई कर दो, ये वाली पूछे तो दो इसको छुपा लो बाकी दो को मल्टीप्लाई कर दो, ये वाली पूछे तो इसको छुपा लो बाकी दो को मल्टीप्लाई कर दो। चलो साफ करते हैं। इधर कितना आ जाएगा आप बोले इधर एटीन आ जाएगा, मैंने कहा लिखो फिर। इधर कितना आ जाएगा आप बोले सर ट्वेल्व आ जाएगा, मैंने कहा लिखो फिर। इधर कितना आ जाएगा बोले सर ट्वेंटी फोर आ जाएगा, मैंने कहा लिखो फिर। क्या अभी ये किसी और नंबर से डिवाइड हो रहा है? बोले सर बिल्कुल हो रहा है। मैंने कहा किससे? बोले सर सिक्स से। तो करना फिर थ्री, इधर टू, इधर कितना आ गया भाई साहब फोर, यानी उसकी राशि किस रेशो में थी, थ्री टू और फोर के रेशो में थी। Option number A is the correct answer. Clear कहानी आ रही है बात समझ में? आसान सा क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं अपन ऐसा, ठीक है, इसी टाइप पर। चलिए सब आगे बढ़ते हैं। कोशिश करना है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की, ठीक है। पांच हजार की राशि को दो भागों में इस प्रकार बांटा गया कि पहले भाग पर six whole two by three percent की रेट से four whole one by five वर्ष का साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर फोर परसेंट की रेट से two whole three by four वर्ष के साधारण ब्याज का डबल है। दोनों भागों का डिफरेंस आपसे पूछ रहा है, जो अपन ने पहला पहला क्वेश्चन किया था सेम उसका बड़ा भाई है। ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करके आप आंसर लाने की कोशिश करो। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब यहाँ क्या है, देखो यहाँ आपके मिक्स फ्रैक्शन में कोई बात नहीं, होने दो ना, कोई दिक्कत नहीं है भैया, अपन तो बात कर लेते हैं भैया। Six whole two by three percent बोले तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी बाई थ्री परसेंट। बोले सर एकदम बढ़िया, ट्वेंटी बाई थ्री परसेंट मैंने इधर लिख दिया। कोई दिक्कत किसी को? बोले सर कोई दिक्कत नहीं है। और कितना टाइम है? बोले सर टाइम है Four whole one by five यानी कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन बाई फाइव। बोले सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत? सर कोई दिक्कत नहीं, मैंने कहा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो सर इधर आ जाओ फिर फटाफट से, जब कोई दिक्कत नहीं है तो भैया इधर की तरफ प्रस्थान करते हैं। दूसरी कंडीशन में क्या है भैया, फोर परसेंट की रेट से, बोले सर फोर परसेंट की रेट से कितने, बोले सर इधर कितना हो गया, इधर हो गया भाई साहब एट, इधर कितना हो गया इलेवन, इलेवन बाई फोर हो गया। लिखो साहब, लेकिन लेकिन ध्यान से समझना, उसने बोल रखा है इसका क्या है, ये डबल है, तो भैया इसको डबल भी करना पड़ेगा। अगर हम डबल नहीं करेंगे तो हमारी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगा क्वेश्चन। चलो साहब डबल कर दिया अपन ने, अब काट पीट देते हैं इस क्वेश्चन को, जिससे जो कट रहा है उसको काटो। देखो परसेंट से परसेंट, ये वाली परसेंट कैंसिल आउट हो गई, ठीक है। यहाँ से फोर से फोर गया, इस टू से कितनी बार गया भाई साहब, ये गया भैया टेन बार, ठीक है। और इस फाइव से कितनी बार गया भैया, ये गया टू बार। और इधर कितना हो गया भाई साहब, इधर हो गया सेवन बार, कितना हो गया fourteen ratio fourteen is equal to कितना हो गया इलेवन। इसको ए मान लो और इसको भाई साहब को मान लो बी मान लो। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई भैया, आप बोलो सर ए की वैल्यू आ गई इलेवन और बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप बोलोगे सर फोर्टीन। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमारे अकॉर्डिंग टोटल कितना हो गया, बोले सर इधर हो गया ट्वेंटी फाइव और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना हो गया सर फाइव थाउजेंड हो गया। तो भाई साहब वन यूनिट की वैल्यू कितनी आने वाली है, आप बोलो सर टू हंड्रेड आने वाली है। अब क्वेश्चन ने आपसे क्या पूछा, क्वेश्चन ने पूछा है कि दोनों के आपके डिफरेंस कितना है। तो भैया कितना डिफरेंस आ रहा है, आप बोलोगे सर इधर डिफरेंस आ रहा है कितना थ्री का, और वन यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई टू हंड्रेड, तो थ्री यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई थ्री इंटू टू हंड्रेड कर दिया, हमारा आंसर कितना आ जाएगा six hundred is the correct answer, option number B. आसान क्वेश्चन था, जैसा जैसा क्वेश्चन बोलता जा रहा है हमें वैसा वैसा करते हुए चलना है, अपनी तरफ से एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। चलिए सब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन और अगला टाइप, देखो क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, किसी राशि, एक राशि निश्चित दर पर एट वर्ष के लिए उधार दी जाती है, आठ साल के लिए उधार दी जा रही है। यदि रेट को 10.5% ज्यादा कर दिया जाए तो इक्कीस सौ रुपये ज्यादा मिलते हैं। आपसे पूछ रहा है भैया प्रिंसिपल कितना होने वाला है। इस तरह के क्वेश्चन हर एग्जाम के अंदर भरपूर पूछे जाते हैं, तो आपको क्या करना है, कोशिश करनी है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की, और बहुत आसान क्वेश्चन है और हमें बुक की तरफ नहीं जाना भैया, एक्स वाई मान के कैलकुलेशन नहीं करनी है। चलो साहब क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं, इसकी भावनाएं आपसे कह क्या रही हैं। भावनाएं ये कह रही हैं भैया कि अगर रेट को 10.5% ज्यादा करते तो उसको इक्कीस सौ रुपये मिलते। ये इक्कीस सौ रुपये ज्यादा मिल क्यों रहे हैं, ये क्वेश्चन करो ना, ये क्यों मिल रहे हैं भैया, इसलिए मिल रहे हैं कि आपकी रेट को 10.5% ज्यादा कर दिया गया। अगर इसको ज्यादा नहीं करते तो भाई साहब कोई माई का लाल इक्कीस सौ रुपये ज्यादा नहीं ला सकता था, पॉसिबल ही नहीं था। तो भाई इसका वजह कौन है, बोले वजह तुम हो, ये 10.5% है और ये हर साल इंक्रीज हो रहा है। कितने साल की बात हो रही है भैया, आठ साल की बात हो रही है, यानी हम बोल सकते हैं आठ साल में कितना इंक्रीज हो रहा है, बोले sir ten into five, ten point five into eight कर देते हैं भैया, कितना आ जाएगा, आप बोले सर 84%। यानी इस 84% की वैल्यू, इस 84% की कारण ही तो हमारे को कितने रुपए मिल रहे हैं, इक्कीस सौ रुपए मिल रहे हैं। यानी आपसे पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है भाई साहब प्रिंसिपल, तो भैया प्रिंसिपल निकाल देंगे, वन परसेंट की वैल्यू पता लगते ही प्रिंसिपल को अपन निकाल के उखाड़ के फेंक देंगे। चलो साहब आ जाओ फिर काटो पीटो। देखो 21 से कितनी बार, फोर टाइम्स, आ इधर फोर टाइम्स इधर हंड्रेड टाइम्स। देखो फोर से कितनी बार, बोले सर फोर से काटो तो बढ़िया, नहीं तो अपन एक काम क्या कर सकते हैं, प्रिंसिपल निकालना है। प्रिंसिपल कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। इस फोर को हंड्रेड बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई, ट्वेंटी फाइव से इधर, तो इधर भी ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कितना आ जाएगा पच्चीस सौ इज द करेक्ट आंसर. ये लो साहब प्रिंसिपल कितना आ गया twenty five hundred, option number D. कोई माथा फोड़ी करने की जरूरत नहीं थी इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है साहब। बोले एकदम बढ़िया, मैंने कहा आगे आ जाओ फिर। चलो साहब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन। भाई साहब बोल रहे हैं एक राशि का साधारण ब्याज किसी दर से दो वर्ष के लिए निवेश किया गया, यदि उसका निवेश तीन परसेंट अधिक दर पर किया गया होता तो सेवेंटी टू रुपीज ज्यादा मिलते। आपसे पूछ रहा है भाई साहब वो प्रिंसिपल कितना है, डिट्टो सेम टू सेम ऐसा क्वेश्चन है। मैं एक क्वेश्चन कराने के बाद एक क्वेश्चन इसलिए देता हूं जिससे आप खुद से ट्राई करो उस क्वेश्चन को, ठीक है। चलो बहुत ईजी है, एक बार विदाउट पेन विदाउट पेपर कर देगा। चलो साहब कर देते हैं। तीन परसेंट ज्यादा करा इसलिए हमें सेवेंटी टू रुपीज ज्यादा मिल रहे हैं, और कितने साल, दो साल की बात हो रही है। सिक्स परसेंट की वैल्यू कितनी है, बहत्तर है। आपसे पूछा है भाई साहब आपसे वो राशि कितनी है, सिक्स परसेंट की वैल्यू बहत्तर है तो वन परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, बारह। और वो आपसे प्रिंसिपल पूछ रहा है, प्रिंसिपल हमेशा हंड्रेड परसेंट, तो इधर हंड्रेड बना के लिए हंड्रेड से इधर मल्टीप्लाई, उधर हंड्रेड से मल्टीप्लाई, बारह सौ रुपये इज द करेक्ट आंसर. बहुत आसान है भैया, मैथ्स से आसान सब्जेक्ट दूसरा नहीं भैया। इस सिक्स परसेंट की वैल्यू कितनी है, आप बोलोगे सर ये सेवेंटी टू है, तो वन परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई बारह, तो भाई साहब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई बारह सौ इज द करेक्ट आंसर. ये लो साहब बात खत्म, पैसा हजम, बारह सौ is the correct answer. Clear कहानी? बोले साहब एकदम क्लियर। मैंने कहा साहब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राहुल के आठ हजार रुपये तीन वर्ष में साधारण ब्याज की किसी दर से आ, तीन वर्ष में कितने हो रहे हैं भाई साहब, नौ सौ नौ हजार दो सौ रुपये हो जाते हैं, ठीक है अच्छी बात है, हो जाते हैं। मैंने आपको हमेशा कहा है हो जाते हैं, मिल जाते हैं का मतलब आपसे अमाउंट की बात कर रहा है। यदि रेट टू परसेंट इंक्रीज हो जाए तो वह राशि कितनी हो जाएगी, हो जाएगी, मिल जाएगी का मतलब अमाउंट, यानी आपसे गिवन भी आपका अमाउंट है और आपसे अमाउंट की बात कर रहा है। तो भाई साहब अब ये जो क्वेश्चन है ना, इस तरह के क्वेश्चन आपको कई सारे एग्जाम में एज इट इज, ये वाला क्वेश्चन तो कई सारे एग्जाम में आ रखा है, कई सारे एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आ रखा है। ट्राई करें इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। अब कई लोग क्या करेंगे, सबसे पहले भाई साहब इसकी रेट निकालते हैं, भाई रेट कितनी है, एक्चुअल रेट कितनी है, एक्स रखेंगे, वो रखेंगे, फलाना रखेंगे, ढिमका रखेंगे। होना है ना कुछ नहीं है, टाइम वेस्ट करना है और अपने को बिल्कुल भी टाइम वेस्ट करना नहीं है, है ही नहीं हमारे पास वक्त तो है ही नहीं भैया। चलो साहब इस क्वेश्चन को निपटा देते हैं। अब देखो एक चीज मुझे सिर्फ इतनी सी बताना कि अगर हम रेट को इंक्रीज ना करें, हम तो नहीं कर रहे रेट को इंक्रीज, हम तो अपनी मर्जी के मालिक हैं, हम रेट इंक्रीज कर ही नहीं रहे, तो भी मुझे nine hundred nine thousand two hundred rupees तो मिलेंगे मिलेंगे ना। देखो सब कुछ करने के बाद मैं कुछ भी ना करूं तो भाई इतने तो मिलने ही मिलने वाले हैं, ये तो कहीं नहीं जा रहे, तो मेरी जेब में ही है।
अब भाई साहब ये ज्यादा मिलेंगे किसकी वजह से? बोले सर ये टू परसेंट की वजह से मिलेंगे। तो भाई टू परसेंट की वजह से अगर ज्यादा मिल रहे हैं तो भाई इसको कर देते हैं, टू परसेंट की वजह से ज्यादा मिल रहे हैं। अब कितने साल की बात हो रही है? बोले सर तीन साल की बात हो रही है। हर साल दो परसेंट ज़्यादा मिलेगा तो तीन साल में कितने परसेंट? बोले सर छः परसेंट ज़्यादा मिलेगा। अब ये ज़्यादा किसका मिलेगा? छः परसेंट किसका मिलेगा? प्रिंसिपल का। तो भाई प्रिंसिपल का आपको केवल छः परसेंट निकालना था, प्रिंसिपल कितना है? आठ हज़ार है। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है। यानी मैं क्या बोल सकता हूँ इसको आसान भाषा में बोल सकता हूँ कि भैया आपको क्या करना है, ये नौ हज़ार दो सौ रुपये तो मिलने ही वाले हैं, इसमें आपको क्या एड ऑन करना है, एट थाउजेंड का कितना, सिक्स परसेंट आपको और एड ऑन करना है। अब देखो कितना आ जाएगा सर, इसका सिक्स परसेंट कितना आ जाएगा, फोर एट्टी आ जाएगा। एक लाइन का क्वेश्चन था, नौ हज़ार दो सौ में से बस फोर एट्टी ऐड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा zero eight six nine six eight zero, option number B is the correct answer. Single line का क्वेश्चन था। अगर आपके कंसेप्ट बहुत अच्छे हैं, नहीं तो भाई निकालो पहले रेट, पहले रेट निकालने में फोकस करोगे तो भाई करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे लोग इस टाइम में आपसे दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा कर रखे होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, इसी टाइप का एक क्वेश्चन कर लेते हैं। बोले सर बिल्कुल कर लेते हैं। मैंने कहा जाओ साहब। आठ सौ रुपए की धनराशि तीन वर्षों में एक निश्चित वार्षिक साधारण ब्याज पर एक्स परसेंट पर नाइन फिफ्टी सिक्स हो जाती है। यदि ब्याज दर एक्स प्लस सिक्स परसेंट बढ़ा दी जाए तो आठ सौ रुपए की धनराशि तीन वर्षों में कितनी हो जाएगी? क्लास का मजा ऐसे लो कि भैया क्या पढ़ रहे हैं अपन, एकदम लल्लन टॉप क्लास पढ़ रहे हैं, और क्लास का आनंद लो, एकदम बढ़िया तरीके से आनंद लेने की कोशिश करो कि भाई अपन ऐसा पढ़ रहे हैं कि सर हमें सामने पढ़ा रहे हैं और हम सामने पढ़ रहे हैं, ऑफलाइन की तरह मजा लो। अब आंसर दो, डिट्टो वैसा का वैसा क्वेश्चन है, बस यहाँ पे डेटा चेंज है, और ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे भैया। करो साहब इस क्वेश्चन को निपटाएं क्या? बोले सर बिल्कुल निपटा दो। बोले सर इतने रुपए तो मिलेंगे ही मिलेंगे। बोले सर क्यों मिलेंगे? बोले सर मिलेंगे, बस मिलेंगे। क्यों मिलेंगे? कम थोड़ी ना कर रहा है, ज़्यादा ही तो कर रहा है। तो भाई ज़्यादा करेगा तो इतने तो मिलेंगे मिलेंगे, हो जाएगी, यानी आपसे अमाउंट की बात कर रहा है। तो भैया अब इतने रुपए तो मिल गए, इसके अलावा क्या मिलेगा? बोले सर प्लस कितने परसेंट? बोले सर सिक्स परसेंट इंक्रीज कर दिया। अब सिक्स परसेंट इंक्रीज कर दिया कितने साल तक? बोले सर तीन साल तक, यानी कितना हो गया, एटीन परसेंट हो गया क्या? बोले सर बिल्कुल हो गया। और आठ सौ का एटीन परसेंट निकाल दो, आठ सौ का केवल क्या निकालना था, एटीन परसेंट निकालना था, कितना हो जाता है वन फोर फोर, यानी नाइन फाइव सिक्स में आपको क्या ऐड करना था, वन फोर फोर ऐड करना था, कितना आ जाएगा जीरो जीरो, ग्यारह सौ रुपये आपका क्या हो गया। बोले सर ये हमारा आंसर हो गया भैया, इतने रुपए हमें मिल जाएंगे, बात खत्म, पैसा हजम। कितना आसान है, कितना आसान है, बिल्कुल आसान है अगर आप चाहोगे तो, नहीं चाहोगे तो भाई साहब बहुत टफ है। और ऐसा ही एक ऐसा टॉपिक है भैया, दुनिया में कोई भी एग्जाम देने चले जाओ आपको यहाँ से क्वेश्चन जरूर मिलने वाला है। तो भाई अपनी मैथ्स को स्ट्रॉन्ग करो, ठीक है, और बहुत आसान टॉपिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, नौ हज़ार छह सौ रुपये की राशि दो भागों में निवेशित की जाती है। एक भाग पर 11% और शेष भाग का 15% साधारण ब्याज की रेट से ब्याज मिलता है। चार वर्ष के बाद कुल 5088 रुपीस का ब्याज प्राप्त होता है। दोनों भागों के बीच का डिफरेंस क्या होगा? इस तरह के क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। दुनिया का कोई भी एग्जाम देने चले जाओ, आपको इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। अब कैसे इन क्वेश्चन को सॉल्व करें देखते हैं साहब। देखना यहाँ पर अपन लगाएंगे मिक्सचर और एलिगेशन, जो हमने कहाँ पढ़ा था मिक्सचर और एलिगेशन के अंदर। देखो हर एक चीज़ कनेक्ट होती है मैथ्स के अंदर, और मैथ्स आपने एक टॉपिक पढ़ा ना, उससे बहुत सारे टॉपिक आपके क्या होंगे, कर, आपके कनेक्ट होते हुए चलेंगे। ठीक है साहब, चलो इस क्वेश्चन को निपटाने की कोशिश करते हैं। देखो एलिगेशन कब लगता है भाई साहब, मेरे पास एक रेट है भैया, कौन सी, इलेवन परसेंट की। मेरे पास दूसरी भी रेट है भैया, कौन सी, फिफ्टीन परसेंट की। लेकिन भाई साहब मेरे पास तीसरी यानी ओवरऑल रेट नहीं है। अगर ये ओवरऑल रेट मुझे मिल जाए तो भैया यहाँ चिपकाऊंगा मैं इसको, फिर एलिगेशन लगाऊंगा और मेरा आंसर आ जाएगा। अब लेकिन वो कैसे निकालेंगे भाई, कुछ ना कुछ तो गिवन होगा। देखो कितना ब्याज मिल रहा है, बोले सर फाइव जीरो एट एट ब्याज मिल रहा है। मैंने कहा एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। ये कितने साल का है, चार साल का है, तो एक साल का कितना हो जाएगा, डिवाइड लगा दो भैया। एक साल का कितना हो जाएगा, इधर हो जाएगा वन, इधर कितना हो जाएगा भाई साहब टू, इधर कितना हो जाएगा भाई साहब सेवन, इधर कितना हो जाएगा हो वन टू सेवन टू हो जाएगा। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर, कोई दिक्कत? बोले सर कोई दिक्कत नहीं है। चलो साहब एक साल का ब्याज आ गया। अपने को ओवरऑल रेट निकालनी है ना, निकाल सकते हैं भैया, इजीली निकाल सकते हैं। ब्याज है हमारे पास, बोले सर है। ये लो साहब ब्याज है, ठीक है, और अपने पास हंड्रेड कर दो ऊपर, नीचे क्या कर दो आपके प्रिंसिपल कर दो, काटोगे पीटोगे आपका जो ओवरऑल रेट आएगी वो कितनी आएगी, थर्टीन पॉइंट टू फाइव। और इतनी मुझे आपसे उम्मीद है भाई साहब कि इतना काम तो आप कर ही सकते हो, आपको इतनी कैलकुलेशन तो आनी ही चाहिए अगर आप कोई भी एग्जाम फाइट करने जा रहे हैं। चलिए साहब हमने अपना काम आसान कर लिया, बोले साहब बिल्कुल आसान कर लिया। अब क्या करना है, इसको हटा देते हैं एक बार। ये लो साहब इस वाले को मैं हटा देता हूँ, इस गोले को, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है आपकी ज़िंदगी में ये। अब इसको अपन ने क्या कर लिया, अपनी वैल्यू निकल गई। अब एलिगेशन निकालो भैया, काटो पीटो और यहाँ से माइनस करो भैया। 15 में से 13.25 जाएगा, कितना बचेगा? तो सर 15 में से 13.2 जाएगा। देखो एलिगेशन लग रहा है कि नहीं लग रहा, सबसे पहले वो भी फोकस कर लो। तो सर बिल्कुल लग रहा है। एलिगेशन का क्या रूल होता है, ये वाली वैल्यू जो आपकी बीच वाली वैल्यू है, इन दोनों में से किसी एक से ज़्यादा और किसी एक से कम होनी चाहिए। चलो साहब लग रहा है क्या? बोले साहब बिल्कुल लग रहा है। कितना बचेगा भाई साहब, 15 में से इधर करेंगे 1.75 बचेगा, ठीक है साहब। इधर कितना बचेगा, 13.25 में से 2.25 बचेगा। पॉइंट से पॉइंट क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। 25 से कितनी बार, 7 टाइम्स, और 25 से कितना, 9 टाइम्स। 9 और सेवन और 9 कितने हो गए सर, 16 हो गए। ये टोटल वैल्यू आ गई और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना है, 9600। तो भैया वन यूनिट की वैल्यू कितनी होने वाली है, वन यूनिट की वैल्यू होने वाली है सर 600। और क्वेश्चन ने आपसे क्या पूछा कि दोनों पार्ट्स के बीच का डिफरेंस, भैया कितना डिफरेंस है, टू यूनिट्स का। तो भैया टू यूनिट्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू इंटू सिक्स हंड्रेड कर देंगे, कितना आंसर आ जाएगा, बारह सौ, ऑप्शन नंबर डी। समझ गए क्या कहानी? एकदम आसान क्वेश्चन था, लेकिन ये क्वेश्चन कब आसान है, जब आपको एलिगेशन आता है, नहीं आता ना भैया इसी क्वेश्चन में आप सुबह से शाम भी हो सकती है, ठीक है। चलिए सब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अगला अगला क्या कह रहा है, इसी टाइप पर एक क्वेश्चन, अब आपको इसको सॉल्व करना है। क्वेश्चन भाई साहब बोल रहे हैं सरिता ने अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपये का ऋण लिया, ठीक है लेने तो भैया लोन ले लिया, जिसका कुछ अंश फाइव परसेंट और रिमेनिंग एट परसेंट की रेट पर दे दिया। चार वर्ष बाद उसे ब्याज के रूप में फोर थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ का भुगतान करना पड़ा। तो अलग अलग ब्याज दरों पर उधार ली गई राशि में कितना डिफरेंस था, सेम डिटो वैसा क्वेश्चन है। देखो भैया सबसे पहले हमारे पास ये परसेंटेज है फाइव परसेंट, मैंने कहा बिल्कुल है। आपके पास दूसरी परसेंट है एट परसेंट, बोले सर बिल्कुल है, लेकिन ओवरऑल परसेंटेज नहीं है, तो भैया उसको निकालेंगे। देखो चार साल का ब्याज मिल रहा है चार हज़ार आठ सौ, तो एक साल का कितना मिलेगा बारह सौ रुपये। अब यहाँ से रेट निकाल लेते हैं, बारह सौ इंटू क्या कर दिया भाई साहब हंड्रेड कर दिया, डिवाइड बाय कितना कर दिया वन एट सिक्स जीरो जीरो। काटो पीटो, दो जीरो से दो जीरो कट गई, तीन से काटो कितनी बार सर ये जाएगा सिक्सटी टू बार, और ये कितनी बार चार सौ बार, और इसको आगे भी फर्दर डिवाइड कर सकते हैं थर्टी वन, इधर कितना आ जाएगा दो सौ, यानी रेट कितनी आ गई भाई साहब two hundred by thirty one. अब अब पेज फंस गया भैया, अभी तक तो रेट अच्छी आ रही थी लेकिन अब कितनी आ गई, अब रेट आ गई भैया हमारी, अब रेट आ गई दादाओं, देखो रेट कितनी आ गई आपके, रेट आ गई भाई साहब ये आ गई two hundred upon thirty one percentage. अब क्या करें दादा, अब क्या करें, बोले कुछ नहीं करना, इस थर्टी वन को ही तो हटाना है, हटा देंगे भाई। कैसे हटाएंगे, सबको थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो मैथ्स का यही तो मजा है, कुछ भी कर सकते हो, इसको हटाना है ना, इसको थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर दो, इसको थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर दो, इसको थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर दो। ये लो साहब ये तो कैंसिल आउट हो गया, बोले सर बिल्कुल हो गया, यही तो मैं हटाना था, बाकियों से तो कोई दिक्कत नहीं थी ना। इधर देखो कितना हो गया बोले सर वन फिफ्टी फाइव, ठीक है, इधर कितना हो गया सर टू फोर्टी एट, और इधर कितना हो गया भाई साहब, इधर हो गया भैया, इधर हो गया भाई साहब हमारे, इधर हो गया देखो दादाओं, इधर हो गया भैया, इसको कलर चेंज कर लेते हैं, इधर कितना हो गया भाई साहब टू हंड्रेड हो गया। ये लो साहब थर्टी वन हटा दिया नीचे से, ये लो काटो पीटो, इधर कितना आएगा फोर्टी एट आएगा क्या, बोले सर इधर आएगा फोर्टी एट, इधर कितना आ जाएगा भाई साहब, इधर आ जाएगा फोर्टी फाइव। अब कट रहा है किसी से सब बिल्कुल थ्री से सिक्सटीन और थ्री से कितनी बार फिफ्टीन, ओवरऑल कितना आ गया थर्टी वन, और थर्टी वन की हमारे अकॉर्डिंग थर्टी वन और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना है देख लेते हैं एक बार। हमारे अकॉर्डिंग थर्टी वन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग one eight six zero zero, thirty one से कितनी बार, वो सर थर्टी वन से जा रहा है भाई साहब ये सिक्स, थर्टी वन से कितनी बार जा रहा है ये सिक्स टाइम जा रहा है, सिक्स हंड्रेड टाइम जा रहा है, ठीक है। कितने का डिफरेंस आ रहा है भाई साहब वन यूनिट का, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई six hundred, option number D is the correct answer. ये लो साहब कहानी खत्म। समझ पा रहे हो ना कितने आसान क्वेश्चन हैं अगर आपको चीजें समझ में आती हैं तो। बढ़ते हैं साहब अगले टाइप की तरफ। अगला टाइप देखो आपसे क्या कह रहा है, एक और जबरदस्त टाइप है। एक राशि पहले चार वर्ष में साधारण ब्याज की रेट पर 6.5 परसेंट, अगले सात वर्ष तक 9 परसेंट और 11 वर्ष बाद 10 परसेंट। यदि 19 वर्ष बाद चार फोर थ्री जीरो फोर जीरो रुपये प्राप्त होते हैं, होते हैं, मिलते हैं, हो जाती है, मतलब ये बात किसकी कर रहा है आपसे, अमाउंट की, ठीक है। भावनाओं को समझना सीखो क्वेश्चन की। और आपसे पूछ रहा है प्रिंसिपल क्या होगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन। अब यहाँ पर देखो अगला टाइप जो आपसे कह रहा है ना किस टाइप का ये टाइप है उसको एक बार देख लेते हैं।
ये चार वर्ष तक उसको ब्याज मिलेगा 6.5 परसेंट की रेट से। बोले सर अच्छी बात है, तो भाई साहब कितना ब्याज मिलने वाला है, फोर इंटू सिक्स पॉइंट फाइव कर देंगे? बोले सर बिल्कुल कर दो। कितना हो जाएगा भाई साहब, यहाँ से आपको कितना मिल जाएगा? बोले सर ट्वेंटी सिक्स परसेंट। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? बोले सर कोई दिक्कत नहीं। अगली कंडीशन क्या है, अगले सात वर्ष तक नौ परसेंट, ये लो साहब अगले सात वर्ष तक नौ परसेंट यानी कितना हो जाएगा, आप बोलो सर ये हो जाएगा भाई साहब सिक्सटी थ्री परसेंट। मैंने कहा बहुत अच्छी बात, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां से पेज फंसेगा, यहां वाला चीज समझना एक बार, कोशिश करना समझने की। अगला आपसे बोल रखा है टेन परसेंट रेट है, लेकिन देखो कितने साल की बात हो रही है, उन्नीस साल की बात हो रही है, उन्नीस साल की बात हो रही है ना, उन्नीस में चार साल ये गए, सात साल ये गए, नहीं ग्यारह साल गए क्या? बोले सर बिल्कुल गए। अब कितने साल बचे, उन्नीस साल तक हमें जाना था, ग्यारह साल ऑलरेडी जा चुके हैं, यानी कितने साल बचे, आठ साल बचे, और आठ साल के लिए रेट कितनी रहेगी, टेन परसेंट रहेगी, यानी कितना ब्याज मिलेगा, आप बोलो सर एट्टी परसेंट मिलेगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया, सबको ऐड करो भाई साहब, बीस और छब्बीस कितना, बीस और साठ कितना हो गया अस्सी, अस्सी और अस्सी कितना हो गया एक सौ साठ, एक सौ साठ और नौ कितना हो गया वन सिक्सटी नाइन, यानी ये आपका क्या मिल गया, ब्याज मिल गया आपको वन सिक्सटी नाइन परसेंट। लेकिन ध्यान रखना आपको क्या मिल रहे हैं, बोले सर आपको तो अमाउंट मिल रहा है, तो भैया जब अमाउंट मिल रहा है तो अमाउंट कैसे निकलेगा, प्रिंसिपल क्या करेंगे, प्रिंसिपल प्लस आपका एसआई। प्रिंसिपल कितना होता है hundred percent, hundred percent plus SI कितना आ गया बोले सर वन सिक्सटी नाइन परसेंट, ये लो साहब, और इसी की टोटल करेंगे कितना आ गया टू सिक्सटी नाइन परसेंट, और यही वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी है भैया, ध्यान से देख लो, इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है सर टू सिक्सटी नाइन परसेंट की वैल्यू जो गिवन है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी है भाई साहब, यह है फोर थ्री जीरो फोर जीरो, ठीक है। जब काटेंगे देखो इधर नाइन आ रहा है ना, इधर कितना आ रहा है फोर आ रहा है, नाइन की टेबल में फोर कब आता है जब सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई करें, यानी कितना आ जाएगा भाई साहब, इधर आ जाएगा सिक्सटी, कितना आ जाएगा सिक्सटी आ जाएगा। अब आपसे क्या पूछा है भाई साहब, प्रिंसिपल पूछा है, अब प्रिंस एक सौ सिक्स वन सिक्सटी आ जाएगा, कितना आ जाएगा वन सिक्सटी आ जाएगा भैया। और आपसे प्रिंसिपल पूछा है, प्रिंसिपल पूछा है ना भैया, प्रिंसिपल कितना होता है सब, प्रिंसिपल क्या होता है हंड्रेड परसेंट होता है, वन परसेंट की वैल्यू आ गई तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई भाई साहब, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी सोलह हजार, सिक्सटीन थाउजेंड। कहाँ नजर आ रहा है भैया, ऑप्शन नंबर बी में नजर आ रहा है, और यही हमारे इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को समझकर आ, आगे बढ़ जाओगे क्या, एग्जाम में आएगा निपटा दोगे क्या, सब बिल्कुल निपटाएंगे सब, घबराने की बात ही क्या है, आराम से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलो आगे बढ़ें और आज का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं भाई साहब। आज का लास्ट क्वेश्चन सेम इसी टाइप पर क्वेश्चन निपटाओ भैया। एक निश्चित धनराशि पाँच परसेंट वार्षिक दर पर चार वर्षों के लिए चार आ, चार वर्षों के लिए चार परसेंट की रेट पर अगले आठ वर्षों के लिए और सेवन परसेंट की रेट पर बारह वर्षों से अधिक के लिए ऋण स्वरूप दी गई। यदि पंद्रह वर्षों की समय अवधि के प्राप्त साधारण ब्याज फोर्टी थ्री आठ सौ रुपये हो तो आपसे पूछ रहा है वह धनराशि कितने रुपीस थी। चलो साहब सेम टू सेम ऐसा ही डिटो क्वेश्चन है, ट्राई करो, वीडियो को पॉज करो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। देखो मैं इसलिए बोलता हूँ आप खुद से ट्राई करोगे ना तो बहुत सारी चीजें आपको समझ में आएंगी। चलिए साहब क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। फाइव परसेंट की रेट से चार साल के लिए तो ऐसा ही कितना आने वाला है तो सर ट्वेंटी परसेंट कर दूं क्या, फाइव इंटू फोर, सर बिल्कुल कर दो, कितना आ रहा है ट्वेंटी परसेंट। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। दूसरी कंडीशन क्या है, फोर परसेंट की रेट से अगले आठ वर्ष के लिए कितना हो रहा है सर? थर्टी टू परसेंट। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। और अगला क्या है भैया? सेवन परसेंट की रेट से, मैंने कहा अच्छी बात है, लेकिन कितने साल हैं? तो सर साल भी तो देखो ना, बोले साल भी तो देखते हैं, बिना साल कैसे करेंगे? चलो साहब कितने साल तक, देखो चार साल ये हो गए, ठीक है, और आठ साल ये हो गए, चार और आठ कितने हो गए भाई साहब? बोले सर बारह हो गए, ठीक है, और चार पाँच पाँच और क्या है बारह, पंद्रह वर्ष की बात हो रही है, पंद्रह वर्ष की बात हो रही है, बारह साल हो गए भैया, कितने साल बचे? तीन साल बचे, तो तीन साल का कितना हो गया? इक्कीस हो गया। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है। बीस और तीस कितने हो गए? पचास और बीस कितना हो गया भाई? सत्तर और तीन कितना हो गया? Seventy three percent. अब देखो इस क्वेश्चन में आपके पास अमाउंट गिवन है कि एसआई गिवन है? देखो साहब आपको क्या गिवन है? एसआई गिवन है। जो गिवन होगा उसी से तो कैलकुलेट करेंगे, यानी हमने ऐसा, हमारे अकॉर्डिंग एसआई कितना है? सेवेंटी थ्री परसेंट और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना है? Four three eight zero zero. देखो काटो पीटो किससे जाएगा? सेवेंटी थ्री से कितनी बार? सिक्स हंड्रेड टाइम चला जाएगा, यानी वन परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई? सिक्स हंड्रेड। अब क्वेश्चन ने आपसे क्या पूछा भाई धनराशि कितनी थी? भैया कोई भी धनराशि अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, तो कितना आ जाएगा प्रिंसिपल? बोले sir sixty thousand is the correct answer. बोले सर कहाँ नजर आ रहा है? ऑप्शन नंबर बी में नजर आ रहा है, और यही हमारे इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर है। उम्मीद करता हूं प्यारे बालक बालिकाओं आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। कल कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस, बेहतरीन कंसेप्ट आपका इंतजार करेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।